दोस्तों नमस्कार। एक्सेल में FEET से METER में कैसे वैल्यू को कन्वर्ट करते हैं, आइए सीखते हैं इस वीडियो से। आप यहाँ इस स्क्रीन पे देख सकते हैं, यहाँ बीच में वन लिखा है, यह एक फिट है। आप यहाँ फाइव करेंगे तो ऊपर METER में आपको बदली हुई वैल्यू दिखेगी। अगर आप एक्सेल फॉर्मेट में देखना चाहें तो इस प्रकार से होगा। यहाँ पर आप सिक्स किए तो METER में वैल्यू बदल के आई। यहाँ सिंपल सा फॉर्मूला लगता है A two divided by three point two eight one. जब भी आपको FEET से METER में वैल्यू बदलनी है तो आपने FEET की वैल्यू को three point two eight one से डिवाइड कर देना है। इसी प्रकार आपको इंच से METER में वैल्यू को बदलना है तो आपको three nine point three seven से डिवाइड कर देना है। किस प्रकार किया गया, एक नई शीट पे आते हैं और यहाँ पर दोस्तों शीट को मैंने जूम किया। यहाँ पर आपने फॉन्ट लिया कृति देव ज़ीरो वन ज़ीरो। आपके फॉन्ट लिस्ट में यह फॉन्ट इंस्टॉल्ड होना चाहिए। इसके लिए आप एक बार पहले चेक कर लें क्या हिंदी का फॉन्ट आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल है या नहीं। अगर नहीं है तो कैसे इंस्टॉल किया जाता है हिंदी का फॉन्ट, इसके लिए बहुत सारे वीडियो इसी चैनल में हैं। आप लिंक्स को डिस्क्रिप्शन से लेकर के देखें और उसके बाद सीख लें किस प्रकार से हिंदी फॉन्ट को कंप्यूटर में इंस्टॉल किया जाता है। अब यहाँ पर आपने कृतिदेव ज़ीरो वन ज़ीरो लिस्ट में से चूज़ कर लेना है और उसके बाद यहाँ टाइप करना है फिट। दोस्तों इसके बाद पहले सेल पे आए, फॉन्ट चूज़ करने के बाद हम पहले ए वन पे आए और उसके बाद आपने टाइप किया फिट इस प्रकार से, और अगले सेल पे हम करेंगे, यहाँ पर हम वन लिखेंगे, यहाँ पर फॉर्मूला लगाएंगे, आप इक्वल टू कीबोर्ड से प्रेस करेंगे, स्पेस के बिल्कुल पास है, और यहाँ पर जो वैल्यू है उसको सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद डिवाइड कर देंगे और इसके बाद आप लिखेंगे और एंटर कर देंगे। इस प्रकार बड़ी आसानी से बिल्कुल सिंपल लेयर में है। अब इसी बात को हम यहाँ थोड़े दूसरे रूप में दिखाना चाहते हैं तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, डिज़ाइन कर सकते हैं अपनी शीट को। डिज़ाइन करने के लिए आप क्या करें, इसको मैं वापस जूम आउट कर देता हूँ। आप थोड़ा सा एरिया सेलेक्ट करिए जितना भी आपको चाहिए, जैसे आप एक स्क्रीन बनाना चाहते हैं। उसके बाद आपने यहाँ कलर में चले जाना है और यहाँ से कोई भी कलर लें, जैसे मैंने ये कलर ले लिया। कलर लेने के बाद बीच में एक एरिया लें जहाँ पर आप वैल्यू लिखना चाहते हैं, उसको सिलेक्ट किया, मर्ज एंड सेंटर कर दिया और इसका फॉन्ट साइज़ हमने बड़ा कर लिया।
इसका कलर हमने वाइट कर लिया। इसके बाद दोस्तों इसके चारों तरफ हमें बॉर्डर लगाना है। बॉर्डर लगाने के लिए आप यहाँ बॉर्डर में आएंगे, मोर बॉर्डर में जाएंगे। मोर बॉर्डर के बाद आपने लाइन सेलेक्ट की और यहाँ से आपने कलर चूज़ किया, साइड की लाइन और ऊपर की लाइन हमने दो ली और ओके कर दिया इस प्रकार से। इसके बाहर के सेल्स को सिलेक्ट करके मर्ज एंड सेंटर करें। यहाँ पर अगर आप दिखाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर वैल्यू लिखेंगे 3.281। आउटपुट आप यहाँ दिखाना चाहते हैं तो आप इसको सिलेक्ट करें, मर्ज एंड सेंटर करें। इसके बाद यहाँ पर आप फॉर्मूला लगाएंगे equal to this value divided by this value. अब दोस्तों ये जब यहाँ किया तो यहाँ पर आप वैल्यू को बदलेंगे, जैसे हमने 5 किया, आप सीधे इधर चेंज करेंगे तो आउटपुट इधर आएगी। इसका भी फॉन्ट आप 48 कर दें और सेंटर कर दें, कलर आप वाइट कर दें इस प्रकार से। कोई भी वैल्यू जो आपकी फिट में है उसको आप यहाँ एंटर करेंगे और वो वैल्यू आपको मीटर में मिल जाएगी इस प्रकार से। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो please like, subscribe and share the channel.